मादुर्गा के भग्त हैं या फिर मादुर्गा की भग्त दी करने की सोच रहे हैं या फिर आपके अंदर भग्मान प्राप्थी की कसक है तो आपके सामने एक ऐसा भग्त लेकर आए हैं जिसके सामने मा दुर्गा साख साख आठो अंक सहित खिरकर हो जाती थी दुर्गा जी की उपासना करता था चुकि मेरे घर में सारे लोग दुर्गा की उपासना करते थे वही उपासना मैं करता था और दुर्गा जी का उपासना करने से जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि दुर्गा जी ऐसे साख्छात आठवां के सहे तक्त पर विराजमान हो जाती थी और हम उनसे यही प्रातना करते थे कि कैंसर था कैंसर ठीक हो जाए आज जगत जन्नी है जैसा सुन रखा था हमारे गुरूओं ने धर्म गुरूओं ने हमको बता रखा था कि दुर्गा ही सारी जगत की जन्नी है तो हम ने कहा हमारे दो भाग खुल गए ये इतना मतलब किसी को जब इस भक्त को मा द्रुगा की इतनी भक्ती करने के बाउज़ू जूद भी पतनी की मिर्टु हो गई फिर इसे भगवान प्राप्ती की चाह बनी भक्त ने भगवान प्राप्ती की चाह में अपनी गर्दन तक काड़ डाली अब देखना ये है कि क्या पतन को भगवान मिलाया नहीं आईए आपको सुनवाते हैं दा टू स्टोरी पर इसकी मिर्टु हो जाने के बाद मैं सारी रात सोया नहीं मैं ये सोच रहा था कि इस दुनिया को मैं बताओंगा कोई यगिन नहीं करेगा कि ये दुर्गा साक्षा देख रहता है और इसके बाद भी इसके ऐसे हाल हो गए कि पतनी मर गई कैंसर से मर गई मैंने क्या किया सुन अगवान तो मैंने देखा वो मेरे जीवन के कहर नहीं अलग कर सका कोई मेरे जीवन में कहीं पे भी सुख और सांती नहीं प्राप्त हुई ऐसा करके मैंने अपने आख का ये गला काड़ दिया गला काड़ने के बाद जो है मैं तीन दिन जो है मरा हुआ था दुर्गा जी क बगवान मरने भी नहीं दे रहा है, मिलता भी नहीं है, कहां जाओं कैसे पाओं। जब यह चीज हुई, मेरे प्रश्णों का उत्तर नहीं मिल रहा है, मरने देता नहीं, मिलता है नहीं, भगवान है कहां। ऐसा करके जो है, मैं प्रश्णों पर प्रश्ण मेरे अंदर से उठ रहे थे, फिर हुआ किया सर जी, कि मैं तीसरे दिन जब अपने होस में आया, तो मैं बेट पर पाया, फॉस्पेटल में पड़ा हुगा था, मैं बोल रहा हूँ, मेरी आवाज नहीं निकल रही है, तो मैं इसारा किया, कि मेरी आवाज क्यों नहीं सुन रहे है, कोई सुनने वाला नहीं, सब देख रहे हैं, एकदम से उन्होंने देखा है, इसको होस आ गया, ठीके, इसके बाद क्या हुआ, मैंने सोचा किया है, जब इनको सुनाई यह नहीं दे रहा है, अच्छा रहा, कौन कितन इतने उचस्तर पे हो, इतनी आस्ता उनकी हो, कि भगवान पाने के लिए वो अपनी मोद को भी घले लगाना बैतर समझते है, आपने भगवान प्रापती के लिए, भगवान दर्सन के लिए अपना गला काट दिया, आपकी पतनी की मृत्य हो गई, जबकि आप कह रहे हैं क आपको दुर्गा देवी शाक्षाद नजर आती है, शाक्षाद दर्सन देती है, बावजुद इसके आपको आज्यात्मिक लाब नहीं मिले, सारे एक लाब नहीं मिले, जबकि हम देखते हैं कि आज के समय में बहुत कम ऐसे लोग होंगे, जो आपकी तरह आस्ता रखते भगवान प्राप्ट करने के लिए, सर क्या कहना चाहेंगे, आखिर आपको आज्यात्मिक शारी लाब क्यों नहीं मिले, सर इसमें ये है, जो आज तक हमारे धर्म गुरुओं ने, जेसा हमें ग्यान दिया, सास्तर के बिरुद ग्यान दिया, और उसकी जानकारी दी, उसी पद्धिती को हमने जीवन में सुना, आचरण में लिया, उसको करते रहे, उसको करने के बाद, परमातमा कहते हैं, बंदी छोड सत्गुरु रामपाल जी महराज अपनी बाली में कहते हैं, कि भई, जो तीन देव की करते बक्ती, उनकी कभी न होवे मुक्ती, परमातमा परमातमा अपनी बाली में कहते हैं, क्योंकि हमको सच्चा ग्यान देने वाला कोई गुरु आज तक नहीं मिला, क्या आप ये कह सकते हैं कि संत्रामपाल जी महराज की संड में जाने के बाद आपकी वो खोजपूरी हुई? बुलकुल, मैं ये आपको बहुत बनिया बात बताता हूँ, मेरे जब ये प्रेशनों का हल नहीं हुआ, कि भगवान ये नहीं है, तो वो परमातमा है कौन, कहा है, कैसे मिलेगा, मैं इस कोज में जब चला, तो मेरे माइन में एक बात आई, कि जो सारे जितने चेनल से, कही कोई तो गुरू होगा, जो इस संसार के विसे में, इस भगवान के विसे में जानकारी दे रहा होगा, ये प्रेणा हुई मेरे अंदर आटोमेडिक, पता नहीं क्यों, मैंने फिर सारे चेनल सुबह से बैठता था, दिन के 6-7 बज़े जो है, मैं बैड आता था, और 11-12 जो नहीं बता ख्या तो मैं उनको फिर मोल्ड करते जाता था, मैंने को चैनल शेंज करते जाता था, नहीं मिलता था, थक जाता था, धुफ vagina, फिर सो लिढा तो चैनल बज़े बड़टा, सांगे 6 बज़े तक चैनल देखता हुई, चैनल देखने बदो कोई राम rebound matter, कोई over वो गुबर्दन परवद उठाए है, इसके आगे कोई ग्यान ही नहीं, कोई नहीं, कोई हनुआ जी की उपास नहीं बता रहा, आप ऐसा कर लो, ये हनुआ जी ऐसा चमत कार कर देंगे, हनुआ जी पून परमात्मा है कलियोंग में, मेरेको ग्यान ही नहीं समझ आ रहा, कोई ह नहीं बता रहा, फिर हुआ क्या, कि मुझे जो है, ये प्रश्णों का उत्तर, एक दिन जो है, बंदी छोड़ सत्गुरू रामपाल जी महराजी का चैनल देखा, उसमें बंदी छोड़ सत्गुरू रामपाल जी महराज जो है, दुरुगा कैसे पैदा हुई, कहां से इसक गिननतों में प्रमाल करके, सब कुछ बता रहे थे, और जेसा मैंने उनका ग्यान सुना, मेरे तो पैरण खतले से जमीन ही किसे घपकेगी, ॷ už प्रमातमा आप तो ये अनमूल ग्यान पतारये ह vacay, मालिक, मैं कहां खोज रहा ता प्रमातमा, आप तो यहां मेले मालिक मेरे तो सब कुछ बरबाद हो गया है यहां दुनिया जूड जूड बोल बोलके और सब को बरगला रखे है है इसको सब मूर को बना रखे है अपनी दुकाने चला रहे है मालिक ऐसा ग्यान आपने जो इने चोल करके सद्गरंतों में दिखा दिया मैं तो ढूंड रहा था परमात्मा किसी ने आज तक मैं बताओं आप से सर जी किसी ने आज तक सद्गरंतों को खोल के नहीं दिखाया कि देवी भगत गीता में क्या लिखा है गीता में क्या लिखा है बेदों में क्या लिखा है कुरान सरीव में क्या लिखा है पवित्र गुरु गरंथ में क्या लिखा है पवित्र बाइविल में क्या लिखा है गुरु गरंथ में भी परमात्मा का नाम लिखा है कि आपको संद रामपाल जी महाराथ से नामदिक्षा लेने के बाद परमात्म ततव का ग्यान हुआ, परमात्मा कौन है, कहा है, कैसे है हम आपसे ये पूछना चाहते हैं कि संद रामपाल जी महाराथ से नामदिक्षा लेने के बाद आपको क्या लाब मिले बंदी छोड सत्कुरू रामपाल जी भगवान जी से दिख्षा लेने के बाद मुझे मेरे सरीर में बच्पन में मैं पेड से गिर गया था मेरे रीट की हड़ी में बहुत तकलीप रहती थी वो ठीक नहीं होती थी वो परमात्मा बंदी छोड सत्कुरू रामपाल जी महराजी से दिख्षा लेने के बाद 90 ही दिन में वो जो काफी साल का दर्द था जो डाक्टर ठीक नहीं कर पाए जो कोई संत ठीक नहीं कर पाया कोई जाडा लगानिया वाला ठीक नहीं कर पाया वो परमात्मा की सत भक्ती करने से वो ठीक हो गया, सर जी ये कहना चाहता हूँ, कि जिन पूजाओं को पहले मैं करता था, उन में मेरे को जो एक गंदी लत थी, जो कोई नहीं जानता था मेरे परिवार में, मैं सराब भी पीता था, बीडी सिगरेट भी पीता था, और गांज लेकिन वो कोई जान नहीं पाता था, कोई पता नहीं कर पाता था, मैं आप से बतला हूँ कि मैं बयान नहीं कर सकता हूँ सब्दों में, ऐसी आलत को मैं प्राप्त हो गया था, ऐसा नास्तिक होना जा रहा था कि भगवान इस दुनिया में है ही नहीं, आज जो भगवान प करते थे आप नास्तिक्ता की गगार पे पहुंच चुके थे सर आपका नसा कैसे जोटा फिर बंदी छोड सद्गुरु रामपाल जी महराज जी की सरण में जाने के बाद मैं सर जी आप से बताऊं मेरा नसा एक सेकेंड में ही छूड गया वो जो लत थी मुझे एक्चा ही नह सर अब आपको कितने वर्ष हो गए हैं कि आपने नसा नहीं किया मैं जबसे चब्विस एक दो हजार चुदा को मैंने परमातमा बंदी छोड सद्गुरु रामपाल जी की सरण में गया उस तारिक से वो सारे नसे छूट गए एक ही पल में सरम आपसे एक और बात पूछना चाहेंगे कहीं न कई संत रामपाल जी महराज के जोनियाई है उनके निसाने पर ज़्यादा तर हिंदू देव देवता ही रहते हैं क्योंकि वो कहते हैं कि उनको देवी देवताओं के पूछने से कोई लाब नहीं मिला हम आपसे ये प्रस से किसी भी धर्म के प्रती कोई साजिस नहीं रहच रखी है परमाताम बंदी छोड़ सद्गुरु रामपाल जी महराज जी ने क्योंकि उनका एक स्लोगनी ये एक के जीव हमारी जाती है मानव धर्म हमारा हिंदू-मुसलिम सिख हिसाई धर्म नहीं कोई नहीं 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 अधर्म बहुत खुला चेंजर लेंज किया था कि आज इस संसार में कोई भी गुरू हों दो कोई भी मातमा हों दो कोई भी संकराचार हों दो मैं उससे डिविट करने चाहता हूं मैं डिविट करने के लिए एक्षोग हूं बंदी छोड़ सद्गुरु रामपाल जी संदी छोड़ सत्गुरु रामपाल जी महराजी का ग्यान ऐसा है कि इस दुनिया में उसका कोई सानी नहीं है सर अंतिम प्रस्न आपसे पूछना चाहेंगे कि एक ऐसा धरम गुरू एक ऐसा संत जो आपको आजयात्मिक ग्यान देते हैं जो आपको सारी गलाब देते हैं आप इसी कुरूतियां जो सारे समाज को एक अग्यानता में बांदे हुए हैं ऐसे संत को जिसने आज आज सारे संसार में नसा मुक्त बिना किसी दवाईयों के बिना किसी ठीड्मेंट के उनकी जितने विस्य से आप देख लीजेगा कोई नसऔर लेगा कोई दहेज लेते नहीं मिलता है आज सत्वक्ती करते हैं सारे किसी भी प्रकार से कोई भी किसी भी प्रकार का नसागा में सहयोग तक नहीं करते हैं ऐसे संत को आज जेल में डाल रखा यह बहुत सर्मनाक बात है और आज संसार में ऐसी बात कोई नहीं बोलना चाहरा सत्की जो जगतगुरु तत्वदर्शी संत रामपाली महराजी ने बताया उनके ज्ञान को आज समझने तयान नहीं है खास कर रही है भारत सरकार भारत सरकार से कहना चाहता हूँ कि सर्म करना चाहिए ऐसे उधारक संत जो समाज को सत भक्ती कराके और उधार कराना चाहरा है ऐसे समाज का निर्माण ऐसे स्वक्ष सर्माज का निर्माण कि आज भाईचारा, अमन, चैन, सुक, सांती सब कुछ आ रहा है जितने भी जगतगुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महराजी किससे आज आप उनसे मिलके देख लिजिए कोई नस्य में सयोग नहीं करते किसी परकार की कोई कुरुतियों को नहीं मानते आज ऐसे संत को जेल में ڈाल रखा है कोई सुनने वाला नहीं है आज मैं भारष सरकार से ये प्रातना करना चाहता हूँ हाँ जोड़के ऐसे संत जो समाज उद्धार रखें जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महराजी को बहुत जल्द से जल्द बाहर लाएं उनको जेल से निकालें और उनका च्रणमंदन करके अपना उद्धार कराएं और माना समाज में सयोग करें एक स्वक्ष माना समाज बनाने में सयोग करें सर आप बगत समाज को क्या संदेश देना चाहते हैं जो आज देव दिवताओं की पूजा करते हैं नकली धर्मगुरुओं के जाल में फसे हुए हैं या ये कहें कि कहीं न कहीं नसर के गिरिफ्त में हैं उन लो पूर्ण ब्रह्म परमात्मा संत रामपाल जी महराजी के चोले में आज इस धराताम पर बैठा हुआ है सभी भक्त समाज और जवलपुर MP से जैसा मैंने बताया मैं ग्राम सुंदरपुर से हूँ उससे ग्राम सुंदरपुर से लगे हुए दस गाउं है उन सभी भोली पुन् जिन महराजी के मंघल प्रवचनों को सुने और इस ज्ञान को सुने और आम महराजी से बहुत जल्द से जल दीख्चह लेकर अपने जीवन का कल्यान कराएं और मोक्ष प्राप्त करें जी धन्यवाद सदसाइठ झाल